हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं cell structure and its function. पिछले वीडियो लेक्चर में हमने पढ़ा था कि जो हमारी बॉडी है या ऑर्गेनिज्म है, उसकी जो बॉडी है वो किससे बनी है? सेल से बनी है। जो हमारी स्ट्रक्चरल यूनिट है वो क्या है? सेल है। बट हम बात करें कि सेल है उसकी स्ट्रक्चर कैसी है और उनकी जो स्ट्रक्चर है उसके function क्या क्या है, उनके पार्ट्स क्या क्या है, उनके जो पार्ट्स है उनके क्या है अलग अलग function है, वो हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में तो हमने पढ़ा था जो हमारी बॉडी है उसकी बेसिक यूनिट क्या है, सेल है। सेल से क्या बनते हैं, टिश्यू बनते हैं। क्या बनते हैं? टिश्यू बनते हैं। ग्रुप ऑफ सेल्स को क्या बोलते हैं? टिश्यू बोलते हैं, जिसमें सेम सेल्स होती है, एक जैसी सेल्स होती है। और टिश्यू से क्या बनता है? ऑर्गन बनता है। ऑर्गन मान लीजिए लीवर हो गया, इस टाइप क्या बनते हैं? ऑर्गन बनते हैं, हार्ट हो गया। और ऑर्गन मिलके क्या बनाते हैं? ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। ऑर्गन मिलके क्या बनाते हैं? ऑर्गन सिस्टम। जैसे लीवर, लीवर डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट है तो उसके साथ पेनक्रियाज इंक्लूड हो जाएगा, स्टोमक हो जाएगा, तो ये ऑर्गन सिस्टम हो गए। ऑर्गन सिस्टम मिलके क्या बनाएंगे? हमारी बॉडी बनाएंगे। तो ये तो स्ट्रक्चर होती है बॉडी की इस टाइप से। तो सेल है, वैसे बेसिक यूनिट तो सेल ही है ना, स्टार्टिंग कहाँ से हुई? सेल से हुई। बट अब हम पढ़ेंगे जो सेल की जो स्ट्रक्चर है वो कैसी होती है, वो हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। Each organ, each organ is further made up of smaller parts called tissue. यहाँ पे जो मैंने बताई है वही बात यहाँ पे बता रखी है। जो ऑर्गन है वो किसे बनता है? टिश्यू से बनता है। किसे बनता है? टिश्यू से बनता है। और टिश्यू किसे बनती है? सेल से बनती है। A tissue is a group of similar cells. और एक टिश्यू में जो सेल्स होगी वो क्या होगी? सिमिलर होगी। टिश्यू किसको बोलेंगे? सिमिलर सेल्स या group of similar cells that perform specific function. यानी सिमिलर सेल्स का क्या होता है? ग्रुप होता है और वो एक स्पेसिफिक function परफॉर्म करते हैं। जैसे हम लीवर की बात करें या कोई ऑर्गन बात करें तो उसमें जो टिश्यू है उसमें सेल्स होगी वो क्या होगी? सेम होगी। और वो एक अपना स्पेसिफिक क्या करती है? function करती है। वो टिश्यू होता है, उसमें जो सेल्स होती है वो स्पेसिफिक function करती है, वर्क करती है। बट उसमें जो सेल्स होती है वो क्या होती है? सिमिलर होती है।
तो यहाँ पर बात हो आई ना, जो ये देखो पहले यहाँ पे लास्ट में देखो सेल, सेल से क्या बना, टिश्यू बना, और टिश्यू से क्या बना, ऑर्गन बना, और ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम से हमारी बॉडी, ऑर्गेनिज्म की बॉडी। यहाँ पे क्या बात तैयार की है, पहली realise that an organ is made up of tissue. पहली है उसने रियलाइज किया है कि जो ऑर्गन है वो किससे बना है, टिश्यू से बना है, which is in turn are made up of cells. और जो टिश्यूज है वो किससे बना है, सेल से बना है। सिमिलर सेल्स का क्या है, ग्रुप है। The cell in a living organism is the basic structural unit. तो इन सभी बातों से जो मोस्ट बात निकल के आती है, जो मोस्ट थिंग निकल के आती है वो क्या है, the cell is important point है ये, important point. The cell in a living organism is the basic structural unit. यानी जो ऑर्गेनिज्म है उसकी जो बेसिक स्ट्रक्चरल यूनिट है वो क्या है, सेल है। जैसे बिल्डिंग की बात करें तो उसकी जो बेसिक स्ट्रक्चरल यूनिट है वो क्या है, ब्रिक है, ईंट है। उसी टाइप से लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो बेसिक स्ट्रक्चरल यूनिट है वो क्या है, सेल है। क्या है, सेल। नेक्स्ट हम बात करें सेल स्ट्रक्चर की, इसके पार्ट्स की, इसके कौन कौन से पार्ट्स है। तो यहाँ पे मैंने ली है, एक तो प्लांट सेल ली है और एक ली है एनिमल सेल। एक तो यहाँ पे प्लांट सेल है और एक क्या है, एनिमल सेल। तो ये वाली है, ये तो है प्लांट सेल और ये वाली क्या है, एनिमल सेल। तो सेल के चारों ओर बाउंड्री होती है, सेल के चारों ओर बाउंड्री, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन। उसको क्या बोलते हैं, सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं या प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं। और जो प्लांट सेल होती है उसमें भी क्या होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है, बट इसके चारों ओर एक एक्स्ट्रा वाल और प्रेजेंट होती है, एक्स्ट्रा वाल प्रेजेंट होती है जो प्लांट सेल को क्या बनाती है, थिक बनाती है, रिजिड बनाती है, हार्ड बनाती है, कठोर बनाती है। उसको हम क्या बोलते हैं, सेल वाल। क्या बोलते हैं उसको हम, सेल वाल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सेल वाल, सेल वाल बोलते हैं उसको हम। और जो सेंटर में होता है ये डेंस मटेरियल, ये इसको क्या बोलते हैं, न्यूक्लियस बोलते हैं। प्लांट सेल और एनिमल सेल के न्यूक्लियस में डिफरेंस ये है, ये तो क्या होता है सेंटर में होता है और ये क्या होता है साइड में होता है, पेरिफेरल न्यूक्लियस होता है और ये सेंट्रल न्यूक्लियस होता है एनिमल सेल में। और इसमें ये कुछ जो प्लेस है यहाँ पे, खाली जगह, ये क्या होती है? वैक्यूल्स होती है। क्या होती है? वैक्यूल्स होती है। इनको क्या बोलते हैं? वैक्यूल्स बोलते हैं। जो स्पेस होता है, सम स्पेस, उनको क्या बोलते हैं? वैक्यूल्स बोलते हैं। वैक्यूल्स के चारों ओर भी क्या होती है? मेम्ब्रेन होती है। क्या होती है? मेम्ब्रेन, जो टोनोप्लास्ट की बनी होती है। और सेल मेम्ब्रेन, क्या? सेल मेम्ब्रेन जो आउटर मोस्ट जो बाउंड्री है ना, इसको क्या बोलते हैं? Cell membrane. Cell membrane और जो न्यूक्लियस है, इनके जो बीच का जो सबस्टेंस है, लिक्विड जेली लाइक जो स्ट्रक्चर है, जेली लाइक सबस्टेंस है, उसको क्या बोलते हैं हम? साइटोप्लाज्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म। जितने भी जो सेल के ऑर्गेनिलीज है, जैसे हम पढ़ेंगे अभी माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, वो किसमें होते हैं? साइटोप्लाज्म में ही होते हैं। किसमें होते हैं? साइटोप्लाज्म में। साइटोप्लाज्म में सारे के सारे होते हैं। तो न्यूक्लियस और जो सेल मेम्ब्रेन के जो बीच का जेली लाइक जो मटेरियल है, उसको क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म बोलते हैं। साइटोप्लाज्म में ही सेल के सारे के सारे function क्या होते हैं? परफॉर्म होते हैं, ऑर्गेनलीज होते हैं, सेल ऑर्गेनलीज वो किसमें होते हैं? साइटोप्लाज्म में। तो पार्ट्स ऑफ the cell, तो पार्ट्स ऑफ the cell में हमने अभी बात की है, सेल मेम्ब्रेन की बात की, साइटोप्लाज्म की बात की, न्यूक्लियस की बात की। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे? सेल मेम्ब्रेन पढ़ेंगे। जो बताया था सेल की क्या होती है? आउटर मोस्ट बाउंड्री होती है। तो ये सेल है और ये क्या है? न्यूक्लियस। तो ये जो आउटर मोस्ट जो क्या है बाउंड्री, इसको क्या बोलते हैं? Cell membrane. The basic, यहाँ पे हम पढ़ेंगे cell membrane. The basic components of a cell are cell membrane. जो सेल मेम्ब्रेन के जो कंपोनेंट्स, जो सेल के कंपोनेंट्स हैं, यहाँ पे सेल के कंपोनेंट्स बता रखे हैं, तो उसमें क्या आती है सबसे पहले? सेल मेम्ब्रेन, उसके साइटोप्लाज्म और उसके बाद में न्यूक्लियस। तो यहाँ पर थ्री कंपोनेंट्स एट्थ क्लास में बता रखे हैं, सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस। जो फिगर 8.7 दे रखी है यहाँ पे ऊपर, अभी देखी हमने ये वाली फिगर, ये देखो 8.7 फिगर। तो इसके जो कंपोनेंट्स है वो क्या है? मेन मेन कंपोनेंट है यहाँ पे बता रखे, सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन के बाद में साइटोप्लाज्म, जो सेल मेम्ब्रेन और जो न्यूक्लियस के बीच का जो जेली लाइक सबस्टेंस है उसको क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म। The cytoplasm के बारे में यहाँ पे बता रखा है, the cytoplasm and nucleus are enclosed within the cell membrane. जो साइटोप्लाज्म और जो न्यूक्लियस है वो इनक्लोज्ड किसके अंदर होते हैं? सेल मेम्ब्रेन के अंदर होते हैं। यानी सेल मेम्ब्रेन एक बाउंड्री की तरह function करती है इनके चारों ओर, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस के चारों ओर।
Also called the plasma membrane. और जो सेल मेम्ब्रेन है इसको क्या बोलते हैं? प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। सेल मेम्ब्रेन को क्या बोल सकते हैं हम? प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी बोल सकते हैं। The membrane separates cells from one another and also the cell. जो ये सेल मेम्ब्रेन है ये वन सेल से अदर सेल से क्या करती है? सेपरेट करती है। जो अदर सेल है उसको वन सेल को क्या करती है? सेपरेट करती है। मान लीजिए ये टू सेल्स है तो ये आपस में क्या अटैच्ड है, तो ये देखो ये मेम्ब्रेन ने क्या कर दिया? टू सेल को सेपरेट कर दिया, ये टू सेल हो गई। तो इस तरह से ये सेल को दूसरी सेल से क्या करती है? सेपरेट भी करती है। And also the cell from the surrounding medium. और सेल से सेपरेट करती करती है तो सराउंडिंग मीडियम है उसे भी सेल को ये क्या करती है? सेपरेट करती है, अलग करती है। The plasma membrane, the plasma membrane is porous and allow the movement of substance और मटेरियल बोथ इनवर्ड और आउटवर्ड। जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है सेल की, ये वाली प्लाज्मा मेम्ब्रेन ये क्या होती है? पोरस होती है। इसमें कुछ स्मॉल स्मॉल क्या होते हैं? पोर होते हैं, जिनसे जो सबस्टेंस है या मटेरियल है वो इनवर्ड यानी इनसाइड भी मूव कर सकता है और आउटसाइड भी बाहर मूव कर सकता है। जो सेल की जैसी जैसी रिक्वायरमेंट होती है उसी के अकॉर्डिंग मटेरियल अंदर भी जा सकता है और बाहर भी जा सकता है। किसके द्वारा? सेल मेम्ब्रेन के द्वारा। जो सबस्टेंस को बाहर भेजना और अंदर लाना यानी इनवर्ड और आउटवर्ड सब में सबस्टेंस को सेंड करना, ये किसका function है? सेल मेम्ब्रेन का function है। तो ये तो बात हुई किसकी? सेल मेम्ब्रेन की। अब यहाँ पे जो बात हो रही है वो किसकी हो रही है? सेल वॉल की हो रही है। यहाँ से जो बात हो रही है वो किसकी होगी? सेल वॉल की होगी। यहाँ से सेल वॉल की। सेल वॉल ओनली फॉर किस में प्रेजेंट होती है? प्लांट सेल में प्रेजेंट होती है, absent in the animal cell. जो एनिमल सेल है उसमें ये सेल वॉल क्या नहीं होती है? प्रेजेंट नहीं होती है। सेल मेम्ब्रेन तो दोनों सेल में होती है, बहुत सेल में प्रेजेंट होती है, एनिमल और प्लांट सेल में, बट जो सेल वॉल है ये ओनली फॉर प्लांट सेल में प्रेजेंट होती है। The boundary of the onion cell, यहाँ पे ओनियन सेल की एक्टिविटी दी गई है। ओनियन सेल की तुम्हें क्या करनी है? एक्टिविटी करनी है। The boundary of the onion cell, कौन सी सेल? ओनियन सेल। तो ओनियन क्या है? प्लांट ही तो है। Is the cell membrane covered by other thick covering called the cell wall. यहाँ पे बात हो रही है कि जो ओनियन की जो सेल है उसकी जो सेल मेम्ब्रेन है वो अदर थिक मेम्ब्रेन से भी क्या होती है? कवर्ड होती है। तो उसको क्या बोलते हैं? सेल वॉल बोलते हैं।
The central dense round body in the centre is called the nucleus. और न्यूक्लियस की जो डेफिनेशन है वो क्या है? जो सेंटर में जो डेंस मटेरियल होता है, the central dense round body in the centre is called the nucleus. उसको क्या बोलेंगे हम? न्यूक्लियस बोलेंगे। जो सेल को क्या करता है? कंट्रोल करता है। न्यूक्लियस होता है ना, वो क्या करता है? सेल को कंट्रोल करता है। सेल के जो function है उसको क्या करता है? कंट्रोल करता है। और जो क्रोमोसोम है उनको हम पढ़ेंगे, वो भी किसमें होते हैं? न्यूक्लियस में होते हैं। अब यहाँ पे जो बात हो रही है वो किसकी हो रही है? सबसे पहले हमने बात की किसकी? सेल मेम्ब्रेन की। उसके बाद में हमने सेल वॉल की बात की और यहाँ पे न्यूक्लियस की बात कर ली। जो सेंटर में जो डेंस मटेरियल है उसको क्या बोलेंगे? न्यूक्लियस। और अब बात हो रही है साइटोप्लाज्म की, जो जेली लाइक सबस्टेंस है, मैंने पहले बताया था। The jelly like substance between the nucleus and the cell membrane is called cytoplasm. जो जेली लाइक सबस्टेंस है तो मैंने बताया था किन किन के बीच में होगा। ये तो क्या है? सेल मेम्ब्रेन, और ये क्या है? न्यूक्लियस। जो इनके बीच का जो सबस्टेंस है, सेल मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस के बीच का जो सबस्टेंस है, जिसमें सेल के ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट होते हैं और जो सेल के function है वो किसमें होते हैं? साइटोप्लाज्म में होते हैं। जो लिविंग मटेरियल है, जेली लाइक सबस्टेंस, उसको क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म बोलते हैं। The jelly like substance between the nucleus between the nucleus and cell membrane is called cytoplasm. उसको क्या बोलेंगे हम? साइटोप्लाज्म बोलेंगे। और यहाँ पर जो ऑनियन की जो एक्टिविटी दी हुई है ना बुक में, जो एक्टिविटी उसकी क्या दी हुई है? स्लाइड दी हुई है। ऑनियन पील की हम स्लाइड बनाएँगे और लेबोरेटरी में देखेंगे, लैब में, तब ऐसी दिखाई देगी। इसके बीच में जो डॉट डॉट ये है, ये तो क्या है? न्यूक्लियस है। और जो ये बाउंड्री दिखाई दे रही है, ये क्या है? सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल है। अंदर तो इसकी तरफ क्या होगी? सेल मेम्ब्रेन, और जो आउटर है थिक लेयर, वो क्या है? Cell wall. Cells observe in onion peel. जो ऑनियन पील की जो एक्टिविटी की है उसमें ऑब्जर्वेशन किया है, उसकी ये क्या है? स्लाइड। तो न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म साफ साफ दिखाई देगा जब हम माइक्रोस्कोप से देखेंगे ऑनियन पील को। Thank you.